भारत वर्सिस पाकिस्तान आई सी सी वुमिन्स वर्ल्ड कप भारत ये महिला टीम ने लिया चैंपियन्स ट्रॉफी की हार का बदला पाकिस्तान को पिच्चानवे रनों से हराया बाएं हाथ की लेक्स पिनर एकता बिष्ट के पांच विकेट की बदौलत भारत ने आई सी सी महिला क्रिकेट विश्व कप के राउंड रॉबिन मैच में इंग्लेंड में पाकिस्तान को पिच्चानवे रनों से हरा कर जीत की हैट्रिक बनाई भारतिये टीम के 170 रन के साधारन से लक्ष का पीछा करते उत्री पाकिस्तान की टीम एकता बिष्ट की बलखाती गेंदों के सामने 48 शामलव एक ओवरों में ही मात्र 74 रन पर धेरो गई एकता बिष्ट ने मात्र 18 रन देकर पांच विकेट जटके साथी में 30 गेंदबास मांसी जोशी ने दो जबकी जूलन गोस्वामी हर्मन प्रीत कौर और दिपती शर्मा ने भी एक एक विकेट चटकाया पाकिस्तान की ओर से कप्तान सना मीर ने सरवाधिक 29 रन बनाए उनके अलावा सलामी बलेबास नाहिदा खान 23 रन के स्कोर तक ही पहुँच पाई एकता बिष्ट को उनके परदर्शन के लिए प्लेयर आफ दा मैच गोशित किया गया इससे पहले भारतिये टीम नासरा संधू 26 रन पर 4 विकेट और साधिया यूसुफ 30 रन पर 2 विकेट की घातक स्पिन के सामने 9 विकेट पर 119 रन ही बना सकी तेस गेंदवास डाइना बैग ने भी 28 रन देकर एक विकेट हासिल किया भारत तीन मैचों में तीन जीत से 6 अंके साथ अंक तालिका में सबसे उपर है जबकि पाकिस्तान को अपने तीनों मैचों में हार का सामना करना पड़ा है भारतिये टीम के लक्ष का पीछा करने उत्रे पाकिस्तान की शुरुवात बेहत खराब रही और उसने आठवे ओवर में 14 रन तक ही 4 विकेट गवा दिये एक ता बिस्त ने दूसरे ओवर में अपनी चौती ही गेंद पर आईशा जफर को रवाना किया नाहिदा हाला की जूलन के अगले ओवर में भागेशाली रही जब दिप्ती शर्मा ने गली में उनका मुश्किल कैच टपका दिया जावेरिया खान चार ने जूलन पर पारी का पहला चौका जड़ा लेकिन एक गेंद बाद पगबादा हो गई उन्होंने DRS का सहरा भी लिया लेकिन तीसरे अमपायर ने मैदानी अमपायर के फैसले को सही करार दिया एकता बिष्ट ने इसके बाद लगातार ओवरो में सिद्रा नावाज शून्य और इराम जावेद शून्य को पगबादा करके पाकिस्तान के बल्लेबाजी करम की कमर तोड़ी दिप्ती ने नैन अबीदी को पांच रन के स्कोर पर बोल्ड करके पाकिस्तान को पांचवा जटका दिया जबकि मानसी ने असमाविया इकबाल को विकेट कीपर सुष्मा के हातों कैच कराके टीम का स्कोर छे विकेट पर 26 रन किया नाहिदा और कप्तान सना ने आठ ओवर से अधिक तक कोई विकेट नहीं गिरने दिया नाहिदा इसके बाद हर्मन प्रीत की गेंद को सुष्मा के हातों में खेल गई उन्होंने 62 गेंद में तीन चौको की मदद से 23 रन बनाए सना ने एकता पर चौको के साथ 27 वे ओवर में टीम के 50 रन पूरे किये लेकिन बाए हाथ की इस पिनर ने अगले ओवर में नासरा को एक रन और डाइना को शून्य के स्कोर पर लगातार गेंदों पर पविलियन भेजा सना और साधिया ने 9 ओवर से अधिक समय तक पाकिस्तान की हार को टाला लेकिन मांसी ने विरोधी कप्तान को बोल्ट करके भारत को जीत दिला दी इससे पहले मैच में बल्लेबाजी करते हुए मैच में भारत की शुरुवात खराब और बेहत धीमी रही टीम का स्कोर जब साथ रन था तभी चौथे ओवर की तीसरी गेंद पर शांदार फॉर्म में चल रही मंधाना दो रन के निजी स्कोर पर पविलियन लोट गई पूनम और दिप्ती ने हाला की विकेट पर अपने पैर जमाए लेकिन रनों की गती को बड़ा नहीं सकी दोनों ने अठारा दश्यमलव पाँच ओवरो में तीन दश्यमलव पाँच पाँच की ओसत से सिर्फ सड़सट रन जोड़े अर्ध शतक से तीन रन दूर पूनम को संधु ने अपना शिकार बनाया और यहां से भारत के विकेट ताश के पत्तों की तरह गिरने लगे कप्तान सिर्फ आठ रन ही बना सकी और अन्त में सुश्मा और जूलन गौस्वामी ने साथवे विकेट के लिए 34 रनों की साज़दारी कर टीम को इस स्कोर तक पहुँचाने में मदद की मांसी जोशी चार रन और पूनम यादव छे रनों पर नाबाद लोटी पाकिस्तान की तरफ से संधु ने सरवाधिक चार विकेट लिए साधिया यूसुफ को दो सफलता मिली डाइना बैग और असमाविया इकवाल के हिस्से में एक-एक विकेट आया